मैम मेरे तीन बेटे, तीनों ਨੂੰ मस्कुलर डिस्ट्रोफी है, DMD नाम की भयानक बीमारी है, Duchenne muscular dystrophy. Ma'am इसमें बच्चा बाय बर्थ तो ठीक होता है, 2-3 साल तक तो ठीक होता है, उसके बाद ज़्यादा तेज़ भाग नहीं सकता, सीढ़ी नहीं चढ़ सकता। मैम डॉक्टर तो यही बोलते हैं कि इसका अभी हमारे पास ट्रीटमेंट नहीं है, ये बच्चे की उम्र 10 से 12 साल 15 साल है, बस इसकी सेवा कर लो। हेल्थ मिनिस्टर के पास जा रहे हैं, जो इस देश इस प्रदेश को चला रहा है, वही हमें ऐसी बात कहेगा तो हम क्या करेंगे? गवर्नमेंट किस बात के लिए है? गवर्नमेंट ने सिर्फ अपनी खाली जेब रखी हुई है, हमारे बच्चों के लिए थोड़ी ना कुछ उन्होंने करना है। पंजाब में ज़्यादातर तो डॉक्टरों को पता ही नहीं है, पंजाब में क्या INDIA में नहीं पता डॉक्टरों को कि ये DMD या MD है क्या।
मेरे आंखों के सामने 17 साल का गया, इतना जवान बच्चा गया, देखो तुसी, वो एक बेड पे गया और दूसरे बेड पे वो मरा हुआ, वही प्रॉब्लम उसको कैसे बर्दाश्त करे माँ।
देखो जी, पहले तो धरने का अगर कोई रिजल्ट निकलता है तो वो हम देखेंगे, अगर नहीं निकलता है तो जो भी होएगा, अनशन होएगा, धरना होएगा, हम आत्मदाह होगा, कुछ भी होएगा हम करेंगे जी।
अभी जंतर मंतर पे मौजूद हूँ। मेरे चारों ओर देखिए किस प्रकार से यहाँ पे लोग इकट्ठे हुए हैं। कुछ बच्चे हैं, महिलाएं हैं, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे। कोई बीमारी है जिससे ये लोग ग्रसित हैं। ज़्यादातर लोग पंजाब से हैं और वैसे तो पूरे देश से हैं यहाँ पे, लेकिन ज़्यादातर लोग पंजाब से। इनका कहना है कि बच्चों में एक अजीब सी बीमारी हो रही है जिसकी वजह से बच्चे 12 से 15 साल तक ही जी पा रहे हैं। तो हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं।
मैम मेरा नाम गुरप्रीत सिंह है, मैं लुधियाना पंजाब तो हूँ जी। मैम मेरे तीन बेटे, तीनों ਨੂੰ मस्कुलर डिस्ट्रोफी है, DMD नाम की भयानक बीमारी है, Duchenne Muscular Dystrophy. और तिन्ने तकरीबन तकरीबन ਵੱਡਾ ਬੇਟਾ ਵੀਲ ਚੇਅਰ 'ਤੇ ਹੈ और दो छोटे है, वो भी ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਹੈ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਵੀਲ ਚੇਅਰ 'ਤੇ ਹੀ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ।
मतलब ये कह रहे हैं, क्योंकि हमारी जो जनता है वो हिंदी में है, ये कह रहे हैं कि हमारे जो बच्चे हैं अभी एक व्हील चेयर पे और दूसरे भी बच्चे अभी लग रहा है कि जिस तरीके से गवर्नमेंट काम कर रही है वो भी व्हील चेयर पे चला जाएगा, राइट?
बहुत जल्दी।
तो आप हिंदी में प्लीज़ बोलेंगे?
जी।
हाँ, तो और क्या मतलब ये कब से कितने सारे बच्चों को वहाँ पे पंजाब में, ज़्यादातर लोग पंजाब में पीड़ित हैं, है ना?
मैम ज़्यादातर लोग पंजाब में नहीं, पूरे INDIA में बहुत बहुत लोग हैं जो पीड़ित हैं इस बीमारी से। और मेरे को जहाँ तक लगता है कि पंजाब में ही कम से कम 5000 बच्चा होगा।
अच्छा, इसमें क्या क्या होता है इसमें?
मैम इसमें बच्चा बाय बर्थ तो ठीक होता है, 2-3 साल तक तो ठीक होता है, उसके बाद ज़्यादा तेज़ भाग नहीं सकता, सीढ़ी नहीं चढ़ सकता, नॉर्मल बच्चों की तरह खेल नहीं सकता, अपनी ऐसी रूटीन नहीं कर सकता, एक्टिविटी नहीं कोई कर सकता जैसे नॉर्मल बच्चे करते हैं।
डॉक्टर्स के पास गए होंगे हॉस्पिटल, तो हॉस्पिटल में क्या बोल रहे हैं डॉक्टर्स? क्या
मैम डॉक्टर तो यही बोलते हैं कि इसका अभी हमारे पास ट्रीटमेंट नहीं है, ये बच्चे की उम्र 10 से 12 साल 15 साल है, बस इसकी सेवा कर लो। इससे अच्छा तो डॉक्टर बोलते ही नहीं है पेरेंट्स के सामने और बच्चे के सामने डॉक्टर ये बात बोल देते हैं।
अभी तक बहुत सारे बच्चे अभी तक डेथ हो गए होंगे, बहुत सारे बच्चे।
मेरी फैमिली में 2 बच्चे अभी डेथ हुए हैं।
2 साल पहले एक बेटा डेथ हुआ है।
तो गवर्नमेंट तो कुछ कर रही होगी, बाहर से बात किया होगा, बाहर के कई देशों से बात किया होगा कि इसकी क्या इलाज है।
अब गवर्नमेंट तो कुछ कर ही नहीं रही, इसीलिए तो यहाँ पे आए हुए हैं।
कब से आप लोग गवर्नमेंट के पास जा रहे हैं बात करने के लिए?
मैम काफ़ी टाइम से ये चल रहा है, ये तो आंदोलन जो अभी तो चलो ज़्यादा लोग जुड़ गए हैं, बहुत टाइम से लोग कोई चिट्ठी डाल रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई किसी मंत्री के साथ जाके मिल रहा है, कोई एमएलए को मिल रहा है, लेकिन कुछ भी नहीं कर रहे हैं।
तो वो लोग क्या बोलते हैं?
देखेंगे जी, करेंगे। अभी हम थोड़े दिन पहले पंजाब के हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर बलबीर सिंह उनके पास गए थे, तो उन्होंने तो हमें बोल दिया सीधा कि हमारे पास तो खजाना ही खाली है, हमारे पास तो कोई फंड ही नहीं है। तो बताओ हम क्या करें, हम बच्चों को लेके कहाँ पे जाएं? जब हम मिनिस्ट्री के पास जा रहे हैं, एक हेल्थ मिनिस्टर के पास जा रहे हैं जो इस देश, इस प्रदेश को चला रहा है, वही हमें ऐसी बात कहेगा तो हम क्या करेंगे? गवर्नमेंट किस बात के लिए है? गवर्नमेंट ने सिर्फ अपनी खाली जेब रखी हुई है, हमारे बच्चों के लिए थोड़ी ना कुछ उन्होंने करना है। वो सिर्फ अपना घर पूरा करेंगे बस, चाहे कोई मिनिस्टर हो, चाहे सेंटर का हो, चाहे पंजाब का हो, हम तो यही कहेंगे बस। हमारे बच्चों के लिए उनके पास कुछ भी नहीं है। पंजाब में ज़्यादातर तो डॉक्टरों को पता ही नहीं है, पंजाब में क्या, INDIA में नहीं पता डॉक्टरों को कि ये DMD या MD है क्या।
तो पंजाब में डॉक्टर्स के भी बच्चे होंगे, उनको भी तो कुछ हो, तो फिर उनको भी तो हो रहा, वो भी पीड़ित होंगे।
बहुत बहुत होंगे, बहुत पीड़ित हैं, बहुत हैं,
है हमारे डीएमसी वार्ड बॉय का ही लड़का मरा, वार्ड बॉय का ही लड़का मरा 17 साल का।
हाँ हाँ।
हमारा पोता है उसको भी है, एक पीछे जो अभी मरा सरदार है।
Day by day
day by day 17 साल उम्र है, 17 साल से मर जाते हैं, जीत नहीं रहते, एक दो डेली मरते हैं।
हमारे पास।
जो 17 साल का हो गया वो मर गया बस। हमारा 4 साल का पोता है, ऐसे हमें को पता ही नहीं लगा 2 साल, तो 2 साल के बाद हम भागे दौड़े, HOD के पास गए, डीएमसी, उसने बोला इसको बीमारी बहुत है, बच्चा और पैदा कर लो। मैं कहा वो कर ही नहीं सकती और पैदा, इसको सांभे या और पैदा, और पैदा नहीं कर सकती क्योंकि उसमें भी कैंसर आ गया था। तो इसलिए हमने उसकी यूट्रस रिमूव कर दी कि हम क्या करें, उसको बचाएं या उसको बचाएं। इसलिए 2 साल से हम भी भाग रहे हैं, 4 साढ़े 4 साल से PGI जा, डीएमसी बोले करते सर्च चल रही है, 2 साल से सर्च चल रही है, कहीं ना कहीं रिजल्ट आएगा। 2 साल तो हो गए, 2.5 साल हो गए, अब 4 साढ़े 4 साल का हो गया बेटा, तो यही कहते हैं सर्च चल रही है, सर्च चल रही है। डीएमसी वाले ये बोलते हैं कि सर्च चल रही है, क्योंकि मैं खुद डीएमसी एम्प्लाई हूँ, वहाँ से रिटायर हूँ, मेरा बेटा ओटी टेक्नीशियन है, सीधी मेरी बात डॉक्टरों से होती है, सर्च चल रही है, सर्च चल रही है। हाँ, HOD ने नहीं बोला, न्यूरोलॉजी वाले ने बोला सर्च चल रही है,
वो तो 13-14 साल से यही बोल रहे हैं जी, हमारा बेटे 13-14 साल के हो चुके
यही बोल रहे हैं सर्च चल
13-14 साल से।
ते हमारा मेरा बेटा 13 साल का है madam, उस टाइम भी नहीं।
क्योंकि हमारे ward boy, DMC ward boy मेरे आंखों के सामने 17 साल का गया, इतना जवान बच्चा गया, देखो तुसी। तब हम भी पहुंचे हुए थे वहाँ, हमारे बेटे को थोड़ी दिक्कत आ गई थी, खांसी की दिक्कत आ, मैं तो दादी हूँ, माँ को तो कुछ पता ही नहीं, मेरे को पता सारी प्रॉब्लम।
तो अब
और इन्होंने देखो कोरोना जैसी बीमारी का एक महीने में इलाज कर दिया।
तो अभी जो आप लोग
हाँ,
ये तो महामारी है जी, 13 साल से तो हम जूझ रहे हैं, हमारे से पुराने भी हैं।
इतने बच्चे मर जाएंगे तो क्या करेंगे भविष्य में? किन बच्चों को करेंगे, जॉब देंगे या कोई और काम करना कैसे करेंगे ये लोग?
इतना तो होना चाहिए सरकार की नॉलेज में भी।
पिछले दो महीने से जी सीएम को मिलने का टाइम मांग रहे हैं, गवर्नर को मिलने का टाइम मांग रहे हैं, कोई हमें टाइम नहीं दे रहा है।
इतने साल से
आज भी मेरी गवर्नर हाउस बात होकर चुकी है, एप्लीकेशन गई थी हमारी पंजाब केसरी न्यूज़पेपर के थ्रू, तो उन्होंने मुझे पिछले लास्ट हफ्ते फ़ोन आया था भी आपकी लेटर हेल्थ सेक्रेटरी को मार्क कर दी, उनसे स्टेटस जानो। 3 दिन हो गए, जो हेल्थ फॉर ब्रांच है उसकी जो सुपरिटेंडेंट है मुझे रोज डेली कह देती है जी आपकी फाइल ही नहीं पता कहाँ चली गई है।
नहीं, वहाँ के मुख्यमंत्री जो हैं भगवंत मान जी हैं, वो तो बोलते हैं हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
हाँ जी, कोई टाइम नहीं दे रहे हैं मैम।
वो कह रहे हैं कि किसानों के लिए अच्छा कर रहे हैं, युवाओं के लिए अच्छा कर रहे हैं, हमसे हमारी जनता बहुत खुश है।
बोलने में और करने में बहुत फ़र्क होता है जी। कागज़ों में बोली जा रहा है ठीक है सर, हम टाइम मांग रहे हैं, हमारे लेटर भी गए हैं, हमारे लेटर दिखा देते हैं, मिले गई हुई है हमारी। आज गवर्नर हाउस में सरबजीत सिंह है, उनसे बात हुई, माँ सर हेल्थ फॉर ब्रांच ये जवाब दे रही है, आपकी फाइल पता नहीं कहाँ गई। कहता मैं क्या करूँ फिर अगर वो ऐसा बोल रहा है गवर्नर साहब तक, और उनसे गवर्नर साहब को मिलने का टाइम मांग रहे हैं तो कोई रिस्पॉन्स नहीं है। मिलने डाल दो जी, मिलने डाल दो, कागज़ों में मिलने डाल दो, लेटर भेज दो, और इनके पल्ले कुछ नहीं है जी।
तो बच्चों में कैसे लक्षण होते हैं?
आम जनता पिस रही है।
मतलब वो कमजोर हो जाते हैं उसमें?
कमज़ोर क्या है जी, वो चलती ही नहीं है, शुरू से वीक रहता है, एड़ी उठाता है कभी।
हाँ हाँ, आप
ऐसे उठते हैं गोड
आपको बच्चा दिखा
लक्षण नहीं, बच्चे को नहीं दिखा सकते।
जब पता चलता है ना। हाँ, मैं जब हमें पता लगा ना कि ये प्रॉब्लम है, मैं मेरा बेटा बाहर है, मैं उसको
बच्चे भी हैं हमारे पास।
नहीं, उसके लक्षण क्या है, शुरुआती लक्षण?
जब उठते हैं तो गोडों पे हाथ रखते हैं, घुटने पे हाथ रखते हैं, हाँ गोडों पे हाथ रखते हैं, चलते चलते एकदम गिर जाते हैं।
हाँ हाँ, वीकनेस हो।
हेल्थ फॉर ब्रांच भी,
अच्छा,
ये बात है, एकदम उनका ये शरीर चलक जाता है और डिग जाता है, एकदम डिग जाता है।
गवर्नर हाउस भी
अभी सरकारें जो हैं वो चुनाव प्रचार प्रसार में व्यस्त है, तो हो सकता है 2024 में जब इलेक्शन हो जाए उसके बाद आप लोगों की बात सुनी जाए।
मैम देखो 14-15 साल हो गया जी, इलेक्शन तो इसमें 3-4 बार हो चुके हैं। जब इतने सालों में नहीं सुना तो कैसे, फिर तो हमें लास्ट स्टेज में तो ये करना पड़ेगा।
नहीं, मतलब मुझे तो लगता है इस बार ज़्यादातर लोगों को अभी आप लोगों के इस धरना प्रदर्शन के जरिए से मालूम होगा कि ये भी कोई बीमारी है।
कल से ज़्यादा मालूम होगा, कल से होगा।
वही नहीं, जो मीडिया वाले लोग हैं उनको मैं तो सुन के आश्चर्य हूँ कि ऐसा भी कोई बीमारी है।
आज तो जो हो रहा है ना ठीक है मैम, वही बोल रहे हैं ना, कल से जब प्रिंट मीडिया में आएगा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जाएगा, कल से लोगों को ज़्यादा पता चलेगा। ये जो हमने किया है ना, इसीलिए किया है कि लोग अवेयर हों, क्योंकि डॉक्टर तो अवेयर करते ही नहीं है।
आपको पहले ही करना चाहिए ये सारी चीज़ें।
बिल्कुल करना चाहिए। जब एक लेडी प्रेग्नेंट होती है तो उस टाइम उसका टेस्ट क्यों नहीं करते? जो जेनेटिक टेस्ट हम बाद में जाके धक्के खा खा के करते हैं, वो पहले दिन क्यों नहीं होता? ये क्यों नहीं INDIA गवर्नमेंट कर रही? हमारी ये भी बहुत बड़ी मांग है।
बिल्कुल,
क्यों ये डेली 3500 बच्चे के मगर एक बच्चा पैदा हो रहा है, पहले कहते थे, अब तो 2000 के मगर एक बच्चा पैदा हो रहा है।
हर लेडी का टेस्ट प्रेगनेंसी में कंपलसरी होना चाहिए सर, किसी भी हॉस्पिटल में।
और हर लेडी का टेस्ट क्यों नहीं हो रहा? कंपलसरी होना चाहिए टेस्ट
वो तो आप लोग जाके करवा लेंगे ना गवर्नमेंट हॉस्पिटल में।
मैम, गवर्नमेंट
पता तो चल जाए
पता कैसे चलेगा,
करे।
कौन सा टेस्ट है।
उनको टेस्ट ही नहीं पता जी क्या करना है। 20-20
और
वहाँ पे टेस्ट की फैसिलिटी है
हज़ार का टेस्ट है,
20-25 हज़ार का टेस्ट है,
ही नहीं है।
25,000 रुपये मांगते हैं।
कौन नॉर्मल फैमिली जाएगी कोई भी नहीं जाएगा।
कौन देगा?
कम से कम गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में तो ये टेस्ट प्रोवाइड
हाँ, टेस्ट प्रोवाइड करवाया।
अगर हर लेडीज को बोलेंगे 25,000 के टेस्ट करा ले, कौन कराएगा?
करवाया जाए।
कहती मुझे तो प्रॉब्लम नहीं है।
नॉर्मल कहाँ
CBC, LFT, TFT test तो नॉर्मल है ना, डॉक्टर लिख देते हैं ना, तो हाँ CB समझे,
सीपी के है ना, ACP के हाई।
नहीं, इसकी वजह क्या है?
ये
डॉक्टर ने बताया इसकी क्या वजह है?
कोई उनको कोई वजह नहीं
उनको
कोई पता ही नहीं है,
है,
कुछ मालूम ही नहीं
कुछ
वो तो
है।
मालूम नहीं है
और आप लोग बोल रहे हैं 15 साल हो चुके हैं इस बात को।
जेनेटिक बोलते हैं,
बिल्कुल जी,
वो तो जेनेटिक बोलते हैं।
मैम। 15 नहीं हो गए, 25 25 30 30 35 साल हो गए।
पहले
हमारे से पुराने भी हैं।
हाँ, वैसे ही चल रहा था।
वैसे ही अपाहज समझ लेते थे अपाहज।
मेरी फैमिली में किसी को प्रॉब्लम नहीं है, वो इसको जेनेटिक बोलते हैं।
हाँ,
बताओ जेनेटिक कहाँ से होगी? 3-3 पीढ़ी में हमारे किसी को प्रॉब्लम नहीं है, जेनेटिक कहाँ से होगी?
डॉक्टरों को समझ में नहीं आ रहा तो हमें तो समझने में 4-5 साल लग गए थे जी, जब डॉक्टरों को नहीं अब तक समझ में आ रहा है।
तो अब आप लोगों का अगला कदम क्या होगा? सबसे जो महत्वपूर्ण है कि आप लोग तो सबसे पहली बात, पहली बार आप लोग यहाँ आए हैं, आप लोगों की गलती ये है कि आप लोग को पहले आना चाहिए था ताकि लोग अवेयर हों, लेकिन अभी आप आए हैं तो अब इसके बाद आपका अगला कदम क्या होगा?
हम अपने अपने स्टेट वाइज तो सभी ने देखो जी पूरी वो करके देखा है जी, है ना, अपनी अपनी सरकारों से तो बात करके देखी है। जब नहीं मिली फिर एकजुट होना स्टार्ट किया है, एक ग्रुप बनाया, व्हाट्सएप ग्रुप बनाया, धीरे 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 सभी स्टेटों के बंदों ने जुड़ना स्टार्ट किया, तो आज यहाँ तक पहुँचे हैं। अगर यहाँ पे आके कुछ नहीं बनता है
मैं
अभी 26 जनवरी को एक मिश्रा परिवार मध्य प्रदेश में 2 बच्चों के साथ सुसाइड कर गया,
फिर कोई नेक्स्ट स्टेप देखेंगे जी, धीरे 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 जुड़े जाएंगे।
फैमिली में
4 बच्चों ने।
क्यों?
वो उनका कोई इलाज, कोई सहूलत नहीं मिल रही थी।
वो हम जैसे थे ना,
2 बच्चे बेड पे बैठे थे उसके।
हाँ,
अगर हमारी भी सरकार 2 महीने में नहीं सुनेगी तो पंजाब में भी आत्मदाह करेंगे हम, सबसे पहले करेंगे।
अरे नहीं नहीं नहीं,
और कोई हल है मैडम? तल तल मरने की वजह से एक दिन ही मरे अच्छा है।
गवर्नमेंट सुनी नहीं ना रही, गवर्नमेंट सुनी नहीं।
हमारे सामने हमारे बच्चे मर रहे हैं जी, हम
हम रोज मर रहे हैं,
हमें भी संजय मिश्रा बनना ही पड़ेगा, हमें भी मिश्रा बनना ही पड़ेगा।
क्या ना करें।
पल पल मर रहे हैं मैडम, पल पल मर रहे हैं, उसकी वजह एक दिन ही मरे अच्छा है। सारे परिवार एक साथ आत्मदाह करेंगे हम पंजाब में।
हम वहाँ से यहाँ पे धरने पे आए हैं, लेकिन हमारे बच्चों की हालत ऐसे है, उनको हर टाइम एक बंदा मौजूद चाहिए, वो अपने खुजली भी नहीं कर सकते, मक्खी भी नहीं उठा सकते, उनको करवटें देने के लिए भी पेरेंट्स चाहिए।
तो इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण जो बात है, इसके बाद आप लोगों का क्या होगा अगला कदम?
देखो जी, पहले तो धरने का अगर कोई रिजल्ट निकलता है तो वो हम देखेंगे, अगर नहीं निकलता है तो जो भी होएगा, अनशन होएगा, धरना होएगा, हम आत्मदाह होगा, कुछ भी होएगा हम करेंगे जी।
आपकी इस पूरी वीडियो पे क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।